नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं मौमिता, रेकी मास्टर एंड लाइफ कोच। आप सभी का स्वागत करती हूं आज के इस वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक और एक्सट्रीमली पावरफुल टेक्निक। इस टेक्निक का नाम है Wish Chit plus red Tara Mantra. इस टेक्निक को करके आप अपने लाइफ में जितने भी लव रिलेटेड इश्यूज हैं या फिर जितने भी लव रिलेटेड विशेज़ हैं, उन सारे विशेज़ को बहुत ही आसानी से पूरी कर सकते हैं। चाहे आपको अपने एक्स को अट्रैक्ट करना हो, चाहे किसी स्पेसिफिक पर्सन को अपने जीवन में अट्रैक्ट करना हो, या फिर अपने हस्बैंड के साथ अपना प्यार बढ़ाना हो, या फिर अपने पेरेंट्स को कन्विंस करना हो लव मैरिज के लिए और कॉल मैनिफेस्ट करना हो, किसी भी तरीके की विश लव रिलेटेड आप इस टेक्निक से पूरी कर सकते हो। ओके, तो चलिए जान लेते हैं ये टेक्निक क्या है, कैसे करना है। तो सबसे पहले इस वीडियो को मैंने दो सेगमेंट्स में बांटा है। जो पहला सेगमेंट होगा उसमें मैं बात करूंगी विश चिट क्या है, इसे कैसे बनाया जाता है, इसमें किस तरह के अफर्मेशंस लिखे जाते हैं, कौन से पेन का इस्तेमाल किया जाता है, इस बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जो सेकेंड सेगमेंट होगा उस पर मैं खुद आपको विश चिट को एनर्जाइज करके दिखाऊंगी रेड तारा माँ के मंत्र से। ओके, दो मंत्र है, Om Tare Tam Soha एंड Om Kurukulle Hrim Swaha. इन दोनों मंत्रों से आपको एनर्जाइज करके दिखाऊंगी विश चिट को। ओके, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं विश चिट क्या है। फ्रेंड्स, विश चिट कुछ भी नहीं है, एक इस तरीके का ऑर्डिनरी सा एक चिट पेपर है, ठीक है, एक पेपर का टुकड़ा है जिसमें हम अपने विश से रिलेटेड एफर्मेशन लिखते हैं प्रेजेंट टेंस में, एज if कि वो विश ऑलरेडी पूरी हो चुकी है। ओके, आफ्टर that हम इस विश शीट को फोल्ड करते हैं, then हम इसे एनर्जाइज करते हैं। ओके, तो अब इसे कौन से पेन से लिखना है, इसमें जो एफर्मेशन हमें लिखनी है वो कौन से पेन से लिखनी है, वो हमें लिखनी है रेड कलर के पेन से। Okay, because red is a color of manifestation, red is a color of love and red is a color of red Tara Ma. Okay, तो इसलिए हम इस टेक्निक को करने के लिए रेड पेन का इस्तेमाल करेंगे। अगर आपके पास नहीं है, आपके पास अवेलेबल नहीं हो पा रहा है रेड पेन किसी कारण से, तो then you can use blue pen. Okay, और एल्स आप ट्राई कीजिए इस टेक्निक को बूस्टअप करने के लिए आपको एक रेड पेन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप चाहते हो बहुत ही फास्ट रिजल्ट मिले तो आप एक रेड पेन का कहीं से भी इंतज़ाम कीजिए। ओके, और एक बात बताना चाहती हूँ, अगर आप चाहते हो कि मेरे साथ विश शीट को बनाओ, उसको आ, उसमें एफर्मेशन डालो, साथ ही साथ उसको एनर्जाइज करो, तो आप इस वीडियो को पॉज करके एक इस तरीके का चिट चिट पेपर का इंतज़ाम कीजिए और एक रेड पेन का इंतज़ाम कीजिए। और रेड पेन नहीं है तो ब्लू पेन भी आप ले सकते हो। और अभी मेरे साथ विश शीट बनाइए और फिर इसे हम साथ में मिलके एनर्जाइज करेंगे। ओके, तो चलिए अब क्या करना है, अब हमें इसमें एफर्मेशन डालनी है। तो एफर्मेशन कैसी होनी चाहिए, आपके विश से अकॉर्डिंग कैसे भी एफर्मेशन आप डाल सकते हो, कोई भी लैंग्वेज में हो सकती है। आप हिंदी में डालो, आप जिस भी मदर टंग में आप बात करते हो घर में खुद से अपने आप से, आप उस लैंग्वेज में एफर्मेशन लिख सकते हो, आप इंग्लिश में लिख सकते हो, ये आपकी मर्ज़ी है, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। जिस तरह से मैंने एक Wish Chit ऑलरेडी बना रखा है, इसमें इसमें मैंने लिखा है मेरा एफर्मेशन, सुजय मुझसे बहुत प्यार करते हैं। मेरे हस्बैंड का नाम है सुजय, तो सुजय मुझसे बहुत प्यार करते हैं। Thank you red Tara माँ, thank you universe. Okay, gratitude हमेशा अपने एफर्मेशन में शो करनी है। तो इस तरह से मैंने इसे लिखा है, मैं आपको अच्छे से फ़ोटो दिखा दूंगी, ओके, आप क्लियर हो जाओगे तब। इस तरह से मैंने लिखा है। आप अपनी मर्जी के, अपने विश के अकॉर्डिंग आप कुछ भी एफर्मेशन लिख सकते हो। मान लीजिए कि अगर आप चाहते हो कमिटमेंट पाना रिलेशन में, तो आप ऐसे लिख सकते हो, सुजय ने मुझे कमिटमेंट दे दी है, thank you red Tara माँ, thank you universe. Okay, Sujay मुझसे बहुत प्यार करते हैं, thank you red Tara माँ, thank you universe. Sujay मेरा बहुत ख्याल रखते हैं, thank you red Tara माँ, thank you universe. या फिर अगर आपको अपने पेरेंट्स को कन्विंस करना है लव मैरिज के लिए, तो आप ये लिख सकते हो कि मेरे पेरेंट्स मान गए हैं मेरी और सुजय की शादी के लिए। या फिर आप चाहते हो कि आप दोनों की शादी हो जाए अच्छे से, तो आप ये लिख सकते हो कि मेरी और सुजय की शादी हो चुकी है, we are now very happy with each other. इस तरह के एफर्मेशंस आप लिख सकते हो। आप ट्राई करो कि एक लाइन का एफर्मेशन हो, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप लंबा चौड़ा लिखने का कोशिश मत करो, एक लाइन में जितना हो सके आप लिख लो। ओके, उसके बाद आप ग्रैटिट्यूड शो करो, thank you red Tara माँ, thank you universe. Okay, ये Wish Chit बन के तैयार है और इसमें कुछ भी अपना दिमाग नहीं लगाना है, it is ready. Okay, अब आपको क्या करना है, Wish Chit को फोल्ड कर लेना है। जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ इस तरह से आपको फोल्ड कर लेना है Wish Chit को। ओके, आपने Wish Chit को फोल्ड कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इसे Red Tara Mantra से एनर्जाइज करेंगे। ओके, तो Red Tara Mantra दो है, एक Om Tare Tam Soha और Om Kurukulle Hrim Swaha. ठीक है, तो आप इन आ, मैं आज आपको दोनों मंत्रों से इसे एनर्जाइज करना सिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना है। आप जब इस आ, मंत्र मंत्र से एनर्जाइज करोगे, आपको इस तरह से इसे, इस Wish Chit को इस तरह से अपने पाम के बीच में रखना है। ठीक है, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालना है, बस हल्के हाथों से इसे इस तरह से होल्ड करना है। ठीक है, और आप जब मंत्र को जाप करोगे, आप जब एनर्जाइज कर रहे होगे इस चिट को, तो आपको क्या विजुअलाइज करना है, आपको विजुअलाइज करना है कि आपके दोनों हाथों से वाइट लाइट निकल रही है। ठीक है, Red Tara Mantra की जो एनर्जी है वो वाइट लाइट बन के आपके हाथों से निकल रही है और किस में जा रही है, इस विश चिट के अंदर जा रही है जिसमें आपने अपनी विश लिख के रखी है।
ओके। और वो क्या कर रही है, जो आपने अपना विश लिखा है उसको सृजन की अवस्था में क्रिएट होने की कंडीशन में, प्रोसेस में पहुंचा रही है। ये आपको विजुअलाइज करना है कि आपकी जो विश है वो रियलिटी बनने के प्रोसेस में जा रही है, ठीक है। आप धीरे धीरे आपकी जो विश है वो एनर्जाइज हो रही है Red Tara Mantra से। ये आपको विजुअलाइज करते रहना है, ओके। और क्या करना है आपको, अपने थर्ड आई में जब आप करना स्टार्ट करोगे, सबसे पहले आपको थर्ड आई में, मतलब यहाँ पे बीचों बीच आपको किनको देखना है, आपको रेड तारा माँ का जो इमेज है, उनकी जो तस्वीर है खूबसूरत सी, उन्हें आपको अपने रेड अब सॉरी थर्ड आई में आपको विजुअलाइज करना है। इसको करते वक्त आफ्टर that आप पूरा कंसंट्रेशन किस में देंगे, इस हाथ, इन हाथों में देंगे, ओके। और वाइट लाइट में देंगे कि वाइट लाइट आपके हाथों से निकल रही है। क्लियर हो गया? तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। अब हमें क्या करना है, हमने इस तरह से होल्ड कर लिया है, ओके। इसे ठीक एकदम अपने हार्ट चक्रा के सामने लेके जाना है, एकदम अपने दिल के पास लेके जाना है। एंड आपको क्या बोलना है, सबसे पहले अपनी आंखें बंद कर लेनी है एंड अपने थर्ड आई में रेड तारा माँ को विजुअलाइज करना है। आप देखिए उनके खूबसूरत से चेहरे को देखिए रेड तारा माँ के। एंड then आपको क्या कहना है, आपने जो एफर्मेशन लिखी है उसको कहना है, मतलब आपको इस तरह से कहना है, thank you रेड तारा माँ, सुजय अब मुझसे बहुत प्यार करते हैं, thank you रेड तारा माँ, thank you universe, thank you so much. ये आपको कहना है, आप अपनी एफर्मेशन बोल दीजिए। अब आपको क्या करना है, आपको चैंटिंग स्टार्ट करनी है। Om Tare Tam Soha, Om Tare Tam Swaha, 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 Om Tare Tam Swaha. अब दूसरे मंत्र से हम इसे एनर्जाइज करेंगे, ओके। दूसरा मंत्र है Om Kurukulle Hrim Swaha, Om Kurukulle Hrim Swaha, Om Kurukulle Hrim Swaha, Om Kurukulle Hrim Swaha. Okay, इस तरह से हमें एनर्जाइज करना है। ओके, अब आपको कब पता चलेगा कि हाँ आपने एनर्जाइज कर लिया है इस चिट को? आप खुद गर्माहट महसूस करोगे, इन पाम्स के बीचों बीच आपको गर्माहट महसूस होगी, आपको हीटनेस, वार्मनेस महसूस होगी, तब आप समझ जाओ कि यस ये चिट एनर्जाइज होना स्टार्ट हो गई है। ओके, तब तक आपको इस, इस चैंटिंग को जारी रखना है। एंड आफ्टर दैट आपको क्या कहना है, जब आपकी चैंटिंग होगी आपको लग के आप एकदम फील करने लगे हो कि यस ये एनर्जाइज हो चुका है, आफ्टर दैट आपको क्या करना है, आपको रेड तारा माँ को थैंक यू कहना है और फिर से अपनी वो एफर्मेशन दोहरानी है। इस तरह से करना है, thank you red Tara माँ, सुजय मुझसे बहुत प्यार करते हैं, thank you so much red Tara माँ, थैंक यू यूनिवर्स। इस तरह से थैंक यू ग्रैटिट्यूड शो करना है। आफ्टर दैट आपको इस चिट को क्या करना है, आपको इस चिट को बहुत ही सावधानी से एक बहुत ही सेफ प्लेस में, कोई बॉक्स के अंदर या फिर अलमारी के अंदर, कहीं पे भी जहाँ पे आपके अलावा इसे कोई टच ना करे, क्योंकि इसे आपने अपनी एनर्जी से एनर्जाइज किया है तो इसे कोई और टच ना करे, ऐसी कोई सेक्रेट प्लेस पे आपको इसको रख लेना है, ठीक है। और आपको इस टेक्निक को तब तक करना है, इस चिट को एनर्जाइज तब तक करना है जब तक आपको आपकी विश रियलिटी में दिखने ना लग जाए। आप जिस जो भी आपने एफर्मेशन डाली है वो सच में मैनिफेस्ट होना जब तक स्टार्ट ना हो जाए, आपको इस टेक्निक को तब तक करना है। आपको दिन में इसे जितनी बार चाहे आप चार्ज कर सकते हो, एनर्जाइज कर सकते हो। मतलब कि आप सोचो कि आप एक मिनट के लिए फ्री हो, दो मिनट के लिए फ्री हो, आप चाहते हो कि आप एनर्जाइज करो तो फट से इसे एनर्जाइज कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। आपको प्रॉपर कोई टाइमिंग नहीं सेट करनी है। आप इसे जितनी बार भी चाहे, आप चाहते हो कि बहुत फास्ट रिजल्ट, अगर आप चाहते हो कि अभी आपको रिजल्ट मिले तो आप मैक्सिमम टाइम्स इसे एनर्जाइज करते रहो। आप जितनी एनर्जाइज करोगे इसे, आपकी विश उतनी जल्दी मैनिफेस्ट होगी, ठीक है। ये बहुत ही कमाल के रिजल्ट्स देती है। मैंने अपने चैनल पे इससे रिलेटेड और एक वीडियो बना रखा है जिसमें मैंने Wish Chit के साथ green tara mantra को ऐड किया है कि किस तरह से Wish Chit को हम green tara mantra से चार्ज करें और उसे हम कोई भी विश पूरा करने के लिए विश यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो मैंने उस वीडियो का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उसको, उसको भी चेक कर सकते हो। ओके, और ये वाली जो टेक्निक है वो स्पेशली प्यार के लिए है, लव रिलेटेड आपकी जितनी भी विशेज़ है उसके लिए ये वाली टेक्निक है। तो इसका इस्तेमाल कीजिए, आप देखोगे कि कितने कमाल के रिजल्ट्स आपको कितने कम टाइम में मिल रहे हैं, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल कीजिए और इसके रिजल्ट्स मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मैजिकल लाइफ एंजॉय कीजिए मेरे यानी मौमिता के साथ। नमस्ते।